हेलो एवरीवन, नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद, जय श्री राम, हर हर महादेव। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Bankers Adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है गगन। तो कैसे हैं आप लोग? फिर देखा कैरी मिनाटी का रोस्ट देखा? यार कुछ भी है यार, आग लगा देता है लड़का। इससे पहले उसने काफी सारे यूट्यूबर्स की बैंड बजाई थी, बेसिकली व्लॉगर्स की, है ना। और जिसने जिसको नहीं पता मैं उसे यही बोलूंगा एक बार बेटा देख कर आना। <laughs> बट चलिए एनीवे शुरू करते हैं फटाफट फटाफट। आज 24 नवंबर तारीख हो चुकी है। आ, बस और तो क्या है, कुछ नहीं है बेटा। SBI क्लर्क का तैयारी I hope आप सभी की अच्छी चल रही होगी। जो जो पेपर इस बार बच्चा दे रहा है, जिस बच्चे ने अभी रिसेंटली स्टार्ट किया उसको मैं ये बोलूँगा, इस पेपर से अपने आप को जज मत करना कि आपकी तैयारी कितनी है, आपसे बैंक का एग्जाम हो सकता है कि नहीं। अभी जैसे पिछले कल एक लड़के से बात हुई मेरी, तो he was like कि सर SBI क्लर्क निकल जाएगा ना मेरा। मैंने बोला कब तैयारी शुरू करी थी? कह रहे सर नवंबर महीने में। मैंने कहा बेटा बहुत मुश्किल है। कह रहे सर फिर ऐसे कैसे होगा? मैंने कहा एक चीज़ अपने सोचना, दो महीने में किसका पेपर निकल रहा है यार बैंक का, वो भी प्री प्लस मेंस। तो इस पेपर से अपनी तैयारी को चेक मत करना कि भैया मेरे लायक है बैंक का एग्जाम कि नहीं, ठीक है। एग्जाम हॉपिंग मत करना। एक ना होता है चीज़ होती है एग्जाम हॉपिंग, लोगों में आजकल बहुत ज़्यादा आ गई है। चलो बैंक का पेपर देकर दे, दे, देख लेते हैं होता है कि नहीं, अच्छा नहीं होता चलो एसएससी का दे के देख लेते हैं होता है कि नहीं, नहीं हो रहा चलो रेलवेज का दे के देख लेते हैं होता है कि नहीं, नहीं हो रहा चलो स्टेट का दे लेते हैं। तो ये काम मत करना, एग्जाम हॉपिंग मत करना। एक बार सिंसियर एफर्ट दो, कम से कम पाँच छः महीने कहीं फाउंडेशन बैच लगाओ। ये आपको लगाना पड़ेगा। देखो सीधी सी बात, आप बोलेंगे सर घर बैठे मैं कर लूँ, कर सकते हो, लेकिन यार क्या करना है, कैसे करना है, कितना करना है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कहाँ से करना है, ये चार क्वेश्चन आपके दिमाग में हमेशा ही घूमते रहेंगे कि लेवल कम तो नहीं रह रहा, लेवल ज़्यादा तो नहीं रह रहा। और इस सबके बाद भी एक चीज़ की आपको कमी फिर भी खलेगी, वो है गाइड की। तभी मैं बोलूँगा बेटा ऑफलाइन चाहे ऑनलाइन, जहाँ भी आप चाहें, आप एक बार कहीं ना कहीं छोटा सा एक फाउंडेशन बैच ज़रूर लगाएं। और बैंक के लिए मैं बोलूँगा adda247 से अच्छी जगह आपके लिए नहीं है। सालों साल से रिजल्ट दिया, मुझको बताने की जरूरत नहीं है, है ना। तो फटाफट शुरू करते हैं। सभी को नमस्कार, सभी को गुड मॉर्निंग। जय स्मिता, लोपा मुद्रा, रितेश, अर्श, अर्श, गोपीनाथ, निकिता, सुरेंद्र, ज्योति, सुरेंद्र, लोपा मुद्रा। तो कल मैंने आप सभी से क्वेश्चन पूछा था कि फिशरीज मिनिस्टर कौन है, और मुझे बड़ी खुशी हुई बच्चों ने परसोत्तम रूपाला जवाब सॉरी फिशरीज तो परसों पूछा था। कल पूछा था मैंने कि एशियन गेम्स के जो हमारे फ्लैग बेयरर्स थे कौन थे। तो एशियन गेम्स की ओपनिंग सेरेमनी में हमारे फ्लैग बेयरर थे हरमनप्रीत सिंह, हमारे हॉकी के कैप्टन, और लवलीना बोरगोहेन द बॉक्सर। और क्लोजिंग सेरेमनी में हमारे हॉकी के गोलकीपर पी आर श्रीजेश थे। तो जिस जिसने जवाब दिया उसे मैंने खुद पर्सनली उनको रिप्लाई किया है। तो बहुत बढ़िया, ऐसे ही छोटा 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 तिनका तिनका एक एक क्वेश्चन बढ़िया से आपको होमवर्क देते रहेंगे और एक एक हमारी तैयारी होती रहेगी। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर का सिलसिला। पहला, इंडिया के प्राइवेट बैंकों ने लार्जेस्ट सिंगल डे सरकारी गवर्नमेंट बॉन्ड की परचेज की सात इयर्स के बाद, बहुत बड़ा, सात साल का सबसे बड़ी खर्चा हुआ। बताओ मेरे को कौन सी तारीख को? 8,343 करोड़ रुपए का। शाबाश। जो नया है उसमें बता दूं, पहले बेटा हम करेंगे पिछले कल यानी कि 23 नवंबर के करंट अफेयर क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में रिवीजन के लिए, फिर आज के करंट अफेयर पर टाइम देंगे, डिटेल में करेंगे, फिर इस क्लास के एंड में 22 नवंबर, हाँ परसों की ही बात कर रहा हूँ, वो वाले करंट अफेयर वन लाइनर फॉर्म में। क्लास में आने से याद इतना करवा दूंगा, इतनी रीडिंग्स करवा दूंगा कि भैया अपने आप आप करो ना करो फर्क ही नहीं पड़ेगा। जवाब इसका 17 नवंबर। अभी तो हमारे ये याद है, लेकिन महीने बाद इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्या आपके याद रहेगा ये, तो थोड़ा सा है ना। तो सात साल के अंतराल के बाद 17 नवंबर 2023 को 8,343 करोड़ रुपए की सिंगल डे में बहुत बड़ी परचेज की गई। और इसके साथ नवंबर का ऑलरेडी अभी तक 20,000 करोड़ रुपए की परचेज हो चुकी है सरकारी बॉन्ड्स की। और ये डेटा किसने बताया था? मैंने बोला डेटा बताया मैं क्लियरिंग कॉर्प ऑफ इंडिया ने। अब क्लियरिंग कॉर्प ऑफ इंडिया क्या है वो मैंने आपको नहीं बताया था, उसके बारे में पढ़ते हैं। तो इसको ना 2001 में सेटअप किया गया था। बेसिकली अब इसका काम क्या है, नाम क्या है, क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। आप जब बैंक्स में जाएंगे बोलेंगे इसे चेक क्लियर कर देना, है ना, कि ये 10 चेक आए हो इन सबको क्लियर कर देना, ठीक है। आपके फोन में क्या होता है, ऐसे नोटिफिकेशन आती है काफी सारी, ये नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन, इसको आप क्या करते हैं, ये क्लियर कर देते हैं, ठीक है। उसी तरह ये क्या है, ये सारी की सारी ट्रांजैक्शंस को क्लियर करता है, कह रहे क्लियर कर देता है, सेटलमेंट कर देता है बेसिकली अलग-अलग तरह की फाइनेंशियल मार्केट सेगमेंट्स की, जैसे कि चाहे वो फॉरेन एक्सचेंज की बात हो, सरकारी सिक्योरिटीज की हो, मनी मार्केट्स की हो, ये सेटलमेंट का काम करता है बेसिकली। और इसके कुछ प्रमोटर्स भी हैं और प्रमोटर्स को आपके नाम याद रखने पड़ेंगे। ये छह इसके प्रमोटर्स हैं। तो state bank of India, IDBI bank, भैया वैकेंसी निकली हुई है इसकी भी, अगर किसी को नहीं पता तो आईडीबीआई बैंक की, अगर आप 21 साल से 25 साल के बीच में है तो आईडीबीआई बैंक का फॉर्म जरूर भरें। आईसीआईसीआई है, एलआईसी है, बैंक ऑफ बड़ौदा और एचडीएफसी बैंक लिमिटेड, ये छह आपको याद होने चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट। साल 2001 में बना था, सेटलमेंट का काम करता है और ये हैं छह इसके promoter, SBI, IDBI, ICICI, HDFC, bank of Baroda और एलआईसी, सिक्स सरकारी कंपनीज। नेक्स्ट आइए, पंकज अडवाणी ने 26 वर्ल्ड टाइटल जीत लिया बिलियर्ड्स का दोहा में, ठीक है। इन्होंने हराया था सौरभ को, वो भी इंडिया का ही है। मुझे बताओ पंकज अडवाणी कहां से है? ये इतना बड़ा जो खिलाड़ी है जिसने 26वां वर्ल्ड कप जीत लिया। अब इंडिया तो जीता नहीं वर्ल्ड कप, कोई तो जीता है, चलो तो पंकज जीता है। तो पंकज ने कहां से है? पंकज इज फ्रॉम महाराष्ट्र। और भैया कमाल की बात है, 19 नवंबर को पता नहीं क्या हो गया, अगर पिछले कल विशाखापट्टनम में मैच था, 209 रन का टारगेट दिया था ऑस्ट्रेलिया ने, इंडिया वालों ने एक बॉल पहले 210 रन बना दिए। सूर्य कुमार यादव ने 40 बॉल पर 82 रन मार दिए यार।
उस दिन क्या हो गया था यार, <laughs> है ना, बस उसका दुख नहीं खत्म हो रहा ना। चलिए पंकज अडवाणी की बात कर ली हमने, इसने हराया किसको? सौरभ कोठारी को हराया और ट्वेंटी सिक्स्थ वर्ल्ड कप टाइटल जीत लिया अपना। अगला कहाँ के एथलीट हैं? कॉलिन जैक्सन, इनको अपॉइंट किया गया है international ambassador for Tata steel Kolkata पच्चीस हजार एस, ट्वेंटी फाइव के एस। इसके बारे में हमने बात की थी। कोलकाता में काफ़ी साल से इस रेस का आयोजन किया जा रहा है और इसको इलीट रेस का टैग भी मिल चुका है। तो इस साल के इसके जो इंटरनेशनल एम्बेसडर हैं वो कौन है? वो हो गए हैं वेल्स, है ना, वो है वेल्स। सर मेरी हार्ट बीट तेज हो गई थी लास्ट में, मुझे लग रहा है अब इंडियन टीम को रिंकू सिंह को ना मैंडेटरी कर देना चाहिए कि वर्ल्ड कप का मैच हो चाहे क्रिकेट का कोई भी मैच हो, रिंकू सिंह चाहिए, क्योंकि लास्ट में ना फिनिश करने की आदत उसी को है। अब नाइनटीन लास्ट बॉल थी, उनको एक रन चाहिए था, रिंकू सिंह ने छक्का मार दिया, लेकिन बॉलर ने ऑलरेडी अपने आप ही नो बॉल डाल दी थी, तो छक्का काउंट नहीं हुआ। लेकिन वही बात है, अगर छह रन भी चाहिए होते तो रिंकू सिंह, you know Rinku Rinku. तो वेल्स के एथलीट हैं कॉलिन जैक्सन, ये वाले, इनको अपॉइंट किया गया टाटा स्टील 25 के का ब्रांड एम्बेसडर, इंटरनेशनल एम्बेसडर। चलिए तमिल राइटर हैं कोई, उन्होंने लिखा है फायरबर्ड को, जो कि इस साल का जेसीबी प्राइज जीत गई है लिटरेचर में। क्या होता है जेसीबी प्राइज? किसी भी इंडियन ऑथर के द्वारा दोबारा दोबारा द्वारा किसी भी इंडियन ऑथर के द्वारा इंग्लिश में या फिर ट्रांसलेटेड इनटू इंग्लिश कुछ लिखा गया हो किताब, उसको मिलता है जेसीबी प्राइज। इस बार किसे मिला? यार वो तो मोदी है तो मुमकिन है ना। <laughs> मजाक कर रहा हूँ यार, कह रहा सर रिंकू है तो मुमकिन है। बिल्कुल इसका जवाब हो जाता है पेरुमल मुरुगन। बाकी इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान रखेंगे। ज्ञान चतुर्वेदी जी ने लिखा था पागल खाना, आप मुझे बता सकते हैं कौन सा अवार्ड मिला है? वेरी इंपॉर्टेंट अवार्ड। तो ज्ञान चतुर्वेदी जी को अवार्ड जो मिला है वो है व्यास सम्मान। कौन सा इन्हें मिला है दोस्तों? व्यास सम्मान, जो कि सिर्फ हिंदी वाले, हिंदी लिटरेचर वाले लोगों को दिया जाता है व्यास सम्मान। शिव शंकरी, इनका नाम सुना होगा, इन्होंने लिखा था सूर्यवंशम। ये है तमिल भाषा की राइटर, तमिल में, और इनको इस बार दिया गया है दोस्तों सरस्वती सम्मान। क्या दिया गया है? सरस्वती सम्मान दिया गया है इन्हें। और ये जो किताब है my dance with Buddha for success, ये विवेक अग्निहोत्री ने लिखी है। मुझे बता सकता है ये व्यास सम्मान और जो सरस्वती सम्मान है ये कौन देता है? तो ये देता है दोस्तों के के बिरला फाउंडेशन, ये भी ध्यान रखेंगे। जैसे जेसीबी प्राइज है वैसे व्यास सम्मान सरस्वती सम्मान देता है के के बिरला फाउंडेशन। वेरी इंपॉर्टेंट चीजें हो जाएंगी। नेक्स्ट, फटाफट फटाफट फटाफट। कब बना था? 2018 में। और जैसे मैंने बोला किसी भी इंडियन राइटर के द्वारा अंग्रेजी में या ट्रांसलेटेड इनटू अंग्रेजी में, तो पेरुमल साहब ने लिखा था किसमें? तमिल में, तो ट्रांसलेट किसने किया इंग्लिश में? जननी कनन ने। उसके लिए पेरुमल साहब को 25 लाख रुपए और जननी बहन जी को ट्रांसलेट करने के लिए 10 लाख रुपया देगा, ठीक है, ध्यान रखनी है बात। चलिए next, according to Cushman and Wakefield main street across the world. अरे यार क्वेश्चन ही गलत बन गया यार, गलत चीज हाइड करनी थी, यहाँ पर लिखना था डैश का फिफ्थ एवेन्यू, मैंने न्यूयॉर्क का डैश एवेन्यू कर दिया। बोनस क्वेश्चन, बोनस क्वेश्चन आपके लिए आज। मैंने कहा एक क्वेश्चन कम कर लेना आज, सुबह सुबह भी नींद से उठे होंगे काफी सारे। चलो सच्ची सच्ची दिल पर हाथ रख के बताओ, झूठ मत बोलना, मतलब कौन कौन 6:45 पर जस्ट उठा ही है अभी, उठ के उसने फोन चला लिया, अभी बेड पर ही बैठा हुआ है, कोई ब्रश नहीं किया, कोई मुंह नहीं धोया, कोई पानी नहीं पिया, वॉशरूम नहीं जाके आया, फ्रेश नहीं हुआ, बस लेटा हुआ अभी ऐसे करके, आंखें अभी ऐसी हैं और अभी हल्का सा ऐसे हो गई होंगी, अब मैंने बोल दिया क्योंकि है कोई। 6 बजे उठ गए थे सर, और एक बजे, एक बजे, एक बजे क्यों सुरिंदर? मैं खाना बना रही हूँ। अरे क्या बात है, 4:30 है, हम 6 बजे। गुड यार, यार बहुत ही बढ़िया, बहुत बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया यार। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था वैसे, क्योंकि आजकल के जो बच्चे हैं वो पता क्या, मैं बता, आजकल के बच्चे छोड़ो, बड़े नहीं मानते, सुबह उठना ही नहीं चाहते, नींद नहीं खराब होनी चाहिए। मैंने कहा थोड़े 2-4 साल ना नींद खराब कर लो, उसके बाद सुकून की नींद ही लेनी है, है ना। बहुत बढ़िया यार, आपके लिए स्पेशल तालियां यार, ठीक है, कुछ फर्क पड़ता नहीं, आप बोलोगे सर आपकी तालियों से, लेकिन नहीं यार, बहुत बढ़िया यार, बेहतरीन यार। चलिए, तो ये क्या था, कशमैन एंड वेकफील्ड ने एक लिस्ट निकाली थी जिसके तहत बताया कि दुनिया की सबसे महंगी मार्केट्स, तो भारत की सबसे महंगी मार्केट हमने पढ़ा था दिल्ली की खान मार्केट है ट्वेंटी सेकंड पोजीशन पे। सबसे महंगा था न्यूयॉर्क का फिफ्थ एवेन्यू, फिर इटली मिलान का वाया मोंटेना पोलियोनो, और ये थी टॉप 5 दुनिया की, और ये है टॉप 5 इंडिया की। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ध्यान रख लेना, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। चलिए, इसके बारे में कोई क्वेश्चन नहीं बना, मेरे को समझ नहीं आया एक्चुअली। तो मैंने कल बताया था central board of film certification, जो मूवी स्टार्ट होने से पहले अ आ ए अ वाला सर्टिफिकेट आता है, उसके चेयरमैन आए। तो इन्होंने डॉक्टर हेमा जोशी की किताब को लॉन्च किया, नाम क्या है, दो पलकों की छांव में। बस इतना ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, चलिए, एक बहुत ही रेयर मेटल, एक रेयर धातु मिला है सतलुज रिवर में, तो बताओ वो कहाँ की रिसर्च टीम ने ढूंढा है, कौन सी आईआईटी की? शाबाश, बताएं, शाबाश। हाँ यार, लाइक कर दिया करो यार, एक तो लाइक नहीं करते, एक यार शेयर भी कर दिया करो। मुझे कल बोल रहे हैं काफी सारे टीचर Bankers Adda चैनल के, adda247 के भी, कह रहे गगन तुम शेयर करने को क्यों नहीं बोलते? मैंने कहा सर अगर किसी को अच्छी लग रही होगी वीडियो तो वो शेयर करेगा ना। कह रहे गगन वो शेयर क्यों करेगा, अगर अच्छी लग रही होगी तो वो लाइक करेगा।
मैं कहा मैं कमेंट्स में बोलता हूँ बच्चों को, कह रहे वो <laughs> क्लास में बोला करो। तो यार हाँ यार, आपको पता है आपका कोई दोस्त है, मित्र है, प्यारा है, तो उसके साथ वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए। सिर्फ बैंक एग्जाम्स के लिए ज़रूरी नहीं है, मैंने आपको बोला था इसके अंदर सारा कॉम्प्रिहेंसिव कवर आपका हो जाता है, तो शेयर ज़रूर कर दीजिए। और पीडीएफ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आफ्टर टू आवर्स। तो ये ढूंढा है बेटा आईआईटी रोपड़ ने। किसने ढूंढा है? आईआईटी रोपड़ ने ढूंढा है। बहुत ही अलग सा एक नया धातु मिला है टेंटेलम करके। कहां पर? आईआईटी रोपड़ में। ढूंढा किसने? आईआईटी रोपड़ की डॉक्टर रेशमी सेबेस्टियन ने। फिर हमने पढ़ा था इसके बारे में थोड़ी बात, इसका नाम पढ़ा था किसके, इसको ढूंढा था किसने? स्वीडन के एंडर्स ने ढूंढा था। अब मैं क्या बोलता हूं आपको, पूरा नाम याद रखने को किसने बोला है, आपको कौन सा इससे रिश्ता करना है। नीचे कमेंट आया हुआ बच्चे का एक, कह रहा सर अब इसको टेंटलम को जिसने ढूंढा उसका नाम बड़ा अजीब है, याद नहीं होना। अबे तूने कौन सा रिश्ता करना है इसके साथ, एंडर याद रख ले तू, बस खत्म। <laughs> एंडर से याद रखो ना भैया, क्यों रटना है पूरा का पूरा। मैं आपको स्टार्टिंग में मैंने क्या बोला था, अब आपका नाम अगर भूमिका यादव है, मम्मी आपकी ये तो नहीं कहती होगी ना भूमिका यादव प्रकट हो, भूमिका यादव खाना खा, भूमिका यादव नहा लो, भूमिका यादव फटाफट जाकर बाजार से दही लेकर आ जाओ, भूमिका यादव बाहर, यादव बाहर देखो कौन आया, यार भूमिका बोलते हैं ना। वैसे एंडर्स बहुत है। तो टेंटलम ढूंढा था स्वीडन के एंडर्स ने, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। नाम किसके ऊपर है? एक ग्रीक माइथोलॉजिकल राजा है, बहुत अमीर लेकिन बहुत ही दुष्ट था, टेंटेलस, उसके नाम पर रखा गया था। चलिए अगला, कौन सा एडिशन ऑस्ट्रा हिंड का हो रहा है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच, जो कि पर्थ ऑस्ट्रेलिया में ही हो रहा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जब भी कोई मिलिट्री एक्सरसाइज आए तो दिमाग में तीन चार क्वेश्चन अपने आप खुल जाने चाहिए आपके। नाम क्या है, नाम क्या, ऑस्ट्रा हिंड, ऑस्ट्रा हिंड, ऑस्ट्रा हिंड मतलब किस किस के बीच? ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, इंडिया, ठीक है। कहां पर हो रही है? Perth Australia, Australia. चौथा सवाल, एडिशन कौन सा है? एडिशन है ये सेकंड ही एडिशन है। कोई भी मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये चार चीजें ध्यान रखनी है। इसके अलावा अगर आपको पढ़ने का मन है तो ये चार चीजों को मेक श्योर करें कि भैया ये तो मेरे रट गई, ये महीना बाद भी मैं इन्हें नहीं भूलूंगा। तो ठीक है, तो ऑस्ट्रा हिंड एक्सरसाइज है। यहां पर कौन गया इंडिया की तरफ से? यहां से गए हैं गोरखा राइफल्स गए हैं, और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से थर्टींथ ब्रिगेड आई है। यूजलेस चीजें हैं, नहीं पूछी जाती पेपर में। और ये सभी जैसे मैंने आपको बताया था, आपको टेबल बनाने की टेंशन नहीं लेनी है कि यार रिसेंट में कौन कौन सी हुई थी, पेपर से पहले रिवीजन करने में आसानी हो जाएगी। वो भाई बना रहा है आपके लिए, ठीक है, भाई का काम है वो, आप बस याद करने पर ध्यान दो। और बेसिकली सुबह पौने सात बजे यहां पर आ जाओ, सिक्स फोर्टी फाइव पर, बाकी सब भाई करवा देगा, ठीक है। ये अभी रिसेंट की सभी एक्सरसाइजेज है। चलिए पीडीएफ में मिल जाएंगी। एयर इंडिया समूह में किस एयरलाइन की 25.1 परसेंट हिस्सेदारी है? अब आपको पता है मैंने कल बहुत डिटेल में पढ़ाया कि कब बनी थी, 1932 में, सितंबर 1932 में बना था एयर इंडिया, और एक महीना बाद अक्टूबर 1932 में क्या बना था?
अरे इंडियन एयरफोर्स बनी थी। फिर उसके बाद 2021 में घर वापसी हुई, क्योंकि एयर इंडिया जो थी वो बन गई थी टाटा एयरलाइंस पहले, फिर एयर इंडिया को सरकार ने खरीद लिया था, फिर 2021 में वापस से टाटा ने खरीद लिया है। और अब इसके अंदर सिंगापुर एयरलाइंस ने 25.1% की हिस्सेदारी ली है 267 मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करके। और इंपॉर्टेंट चीजें जो थी बेसिक सी, ये, ये फाउंडर कौन है? J R D Tata, founded in 1932, chairman है एन चंद्रशेखरन, सीईओ एमडी है कैंपबेल विल्सन। चार चीजें बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान आपके पता होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट, चलिए ये रिवीजन की थी हमने कल। चलिए, किसने कॉप 28 से पहले लगभग 4 मिलियन सोलर पैनल्स के साथ दुनिया का सबसे बड़ा largest single site solar power plant लगा दिया है? अब आपके लिए बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन होगा, बेसिक सा क्वेश्चन है कि कॉप 28 कहां पर है? ठीक है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल बिल्कुल यूएई में है। और कॉप 28 के बारे में बार बार मैं बातें बता रहा हूं, इसके प्रेसिडेंट का नाम ध्यान रखेंगे। इसके प्रेसिडेंट का नाम क्या है? सुल्तान अल जबर। सुल्तान अल जबर। कई बार पेपर में पूछ सकते हैं कि भैया कॉप 27 कहाँ हुआ था, तो कॉप 27 हुआ था इजिप्ट में। इस चीज को भी ध्यान में रखेंगे। चलिए अगला चलते हैं फटाफट फटाफट। तो दुनिया का सबसे बड़ा सिंगल साइट यानी कि एक ही जगह पर बनाया हुआ। फिर हमने क्या पढ़ा था, इंडिया का और दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पैनल कहां पर है? भदला सोलर पार्क जोधपुर राजस्थान में दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पैनल है, जिस जो कि 14,000 एकड़ में फैला हुआ है और 10 लाख लोगों को घरों को 10 लाख लोगों को 10 लाख घरों को बिजली दे सकता है। ये सैटेलाइट का फोटो है, देखो पूरे थार डेजर्ट में पूरे में फैलाया हुआ है। बेस्ट यूज थार डेजर्ट का, पता है भैया वहां पर आप कुछ कर तो सकते नहीं, सोलर पैनल बिछा दो, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही बढ़िया। चलिए नेक्स्ट, दो दिन का यूनाइटेड नेशन का एनुअल फोरम है वो ऑर्गेनाइज करवाया जा रहा है United Service Institution of India से। हमने बात की थी ये इंडिया का सबसे पुराना थिंक टैंक है, 1870s में बनाया था किसी गोरे ने, और इन्होंने अब यूनाइटेड नेशन का एनुअल फोरम किया। यहाँ पर इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ के बारे में बात की जाएगी, ह्यूमैनिटी ह्यूमन राइट्स होता है ना, ह्यूमन राइट्स वायलेशन के बारे में बात की जाएगी, पीस के बारे में बात की जाएगी बेसिकली। तो कहाँ पर? न्यू दिल्ली के अंदर। Very important, very simple question. तो नई दिल्ली में बात की जाएगी। इंपॉर्टेंट चीज है, 1870 में शिमला में चार्ल्स मैकग्रेगर ने बनाया था इसको। अभी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में, और इसके जो निर्देशक हैं, इसके जो डायरेक्टर हैं, मेजर जनरल बीके शर्मा है। चलिए, नोटेड डैश नोवेलिस्ट और स्टोरी राइटर पी वल्सला जी, इनका देहांत हो गया पिचासी साल की उम्र में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बताया था। बच्चे का क्वेश्चन बड़ा प्यारा था, कह रहे सर आप कैसे डिसाइड करते हो कि कौन सा आपको क्वेश्चन करवाना है, कौन सा आपको क्वेश्चन नहीं करवाना। लोगों की तो बहुतों की डेथ होती है, तो बेटा सरकार जिस डेथ को रिकॉग्नाइज करती है, अब सीधी सी बात है, अगर ऑल इंडिया रेडियो साइट के ऊपर, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो साइट के ऊपर, या फिर मोदी जी किसी के बारे ट्वीट कर रहे हैं तो वो ऑटोमेटिकली इंसान इंपॉर्टेंट हो जाता है और हमारे क्वेश्चन, हमारे पेपर के लिए वर्दी हो जाता है। वर्दी समझते हैं, लायक तो नहीं होगा वर्ड कि हाँ पेपर में आने लायक एक तरह से मान लीजिए। तो बिल्कुल मलयालम की जो स्टोरी राइटर हैं, नोवेलिस्ट हैं पी वल्सला जी, इनका देहांत हो गया। और ये रहे बेटा सारे के सारे रीसेंट के जो ओबिचुरीज हुई हैं, यानी कि रिसेंट के देहांत हुए हैं। जैसे मैंने बोला था आप याद करने पर फोकस रखो, टेबल आपका भाई बना देगा। पूरा पूरा अपडेट कर रहा हूं मैं, है ना, पीडीएफ में मिल जाएगा ऑब्वियसली। चलिए बहुत बढ़िया, अब शुरू करते हैं आज के Current Affairs. कोई अगर पुराना बच्चा है उसको तो पता होगा, नए वाले को बोल दूं बेटा अभी हमने ना पिछला क्लास 23 नवंबर के Current Affairs किए। मुझे पता है बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे इतना तेज कौन चलता है, ये तो समझा भी नहीं रहा। बेटा वो कहोगे पिछली क्लास में हमने डिटेल में पढ़ ली ऑलरेडी, अब हम करेंगे आज का डिटेल वाला, देखना हम कैसे करेंगे। और इस क्लास के एंड में 22 नवंबर का Current Affairs one liner form में, एक क्लास 3 दिन का Current Affairs, मतलब कि एक Current Affairs आप 3 क्लास तक पढ़ रहे हो, याद कैसे ना होगा। एक बार वीडियो को सभी लाइक कर दीजिए जिसने लाइक नहीं किया। आपको, आपने देखा भी होगा मैं लाइक और शेयर के लिए बहुत कम बोलता हूँ, मुझे नहीं आता। मैं सोचता हूँ कि यार अगर बच्चे को पसंद आ रहा होगा वो खुद कर देगा, लेकिन हाँ आज बोल रहा हूँ एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, वर्ल्ड न्यूज के साथ शुरुआत करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ल्ड न्यूज हो जाती है। तो पहली की बात करें तो massive twist in OpenAI saga, Sam Altman returns as CEO within 5 days. इनका तो वो चल गया भैया, मूवी देखी आपने मुझसे शादी करोगी। आज दुग्गल साहब क्या बने हैं, आज दुग्गल साहब बहरे हैं, आज दुग्गल साहब अंधे हैं, आज दुग्गल साहब बोल नहीं सकते, आज दुग्गल साहब चल नहीं सकते। यहां पर हाँ भैया आज क्या है सोमवार, आज तू बन जा सीईओ। आज क्या है मंगलवार, आज तू बन जा सीईओ। आज क्या है बुधवार, आज तू बन जा सीईओ। ओहो आज फ्राइडे हो गया, नहीं नहीं सोमवार वाले को वापस लाओ। वो तो हिसाब चला हुआ है इनका, इनसे खुद ही नहीं डिसाइड हो रहा करना क्या है। अब ये जो आदमी है सैम ऑल्टमैन, ये था ओपन एआई का सीईओ। चक्कर क्या हुआ, इनका जो बोर्ड था उस उनके बोर्ड ने सैम ऑल्टमैन को निकाल दिया कि भाई इस आदमी को निकालो, ठीक से काम नहीं कर रहा। ये भी चला गया, ठीक है। फिर लेकिन जो इस कंपनी है ना ओपन एआई, इस ओपन एआई कंपनी के एम्प्लॉयज ने बगावत कर दी, कह रहे भैया हम काम नहीं कर रहे अगर सैम भैया वापस ना आए, सैम भैया को वापस लेकर आओ, सैम भैया जिंदाबाद। अब सीधी सी बात, अगर एम्प्लॉयज बोलेंगे तब लाना तो पड़ेगा, सबको निकाल तो सकते नहीं। तो सैम भैया वापस आ गए। सैम भैया ने आते पता क्या किया, जिस बोर्ड ने सैम भैया को निकाला था ना, सैम भैया ने सबसे पहले उस बोर्ड को ही रफा दफा कर दिया।
तो सॉरी फॉर द कंफ्यूजन, मेरे हाथ में भी नहीं है क्योंकि अब देखिए तीन दिन में तीन सीईओ। सबसे पहले सीईओ कौन था? सैम ऑल्टमैन। इसके बाद इन्हीं की कंपनी की सीटीओ यानी कि chief technology officer Meera Murthy, इसको एक दिन का सीईओ बनाया। फिर एक कंपनी है, एक स्ट्रीमिंग ऐप है जिसे कहा जाता है ट्विच। क्या कहा जाता है? ट्विच। उस कंपनी के को फाउंडर थे ये एमेट शियर, इन्हें बनाया गया। फिर अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो अस्सी नब्बे पूरे सौ, अब फिर से घर वापसी होगी और सैम भैया फिर से बन चुके हैं। तो ये ध्यान रखेंगे। <laughs> खत्म बात क्या हुई है, कहां पर जाके खत्म हुई है बात कि सीईओ कौन है भैया? सैम ऑल्टमैन ही है सीईओ फिर से। Founded in 2015, headquarter San Francisco और सीटीओ इनकी मीरा मूर्ति। जरूरी क्यों है ओपन एआई? बेटा चैट जीपीटी सुना है, पूरा साल चैट जीपीटी चैट जीपीटी चला है, तो चैट जीपीटी बनाने वाली कंपनी कौन सी? ओपन एआई ही है, इसलिए पढ़ना पड़ रहा है इसको। तो सैम भैया जिंदाबाद, है ना। <laughs> चलिए नेक्स्ट। लो भैया ऑस्कर्स की तैयारी अभी से हो चुकी है। तो नाइंटी सिक्स्थ ऑस्कर्स, तो जिमी किमेल ये होस्ट करेंगे Academy Awards for the fourth time. पिछली बार भी इन्होंने ही होस्ट किया था और इस बार भी दोबारा इन्हीं को होस्ट कर रहे हैं। अब पिछली बार तो इनको लाना पड़ा था, आपको पता है क्या हुआ तो उससे पहले। विल स्मिथ याद है किसी को? याद तो होगा बच्चों को, चाहे पढ़ नहीं रहे थे। विल स्मिथ एक्टर है एक बैड बॉयज मूवी का, थप्पड़ मार दिया था उसने जाकर। तो, <laughs> तो जिमी किमेल होस्ट करेंगे। चलिए, तो Academy of Motion Pictures Arts and Sciences ने बोला कि जिमी किमेल 96th अकेडमी अवार्ड, जिसको हम शॉर्ट में ऑस्कर्स भी कहते हैं, 2024 के लिए वो इसे होस्ट करेंगे, दूसरा साल लगातार और चौथा ओवरऑल। ठीक है, अगर आप ऑस्कर्स की डेफिनेशन पढ़ो ना विकिपीडिया पर जाकर या फिर इनकी साइट पर जाकर, इन्होंने पता क्या लिखा हुआ है? ऑस्कर्स एक अमेरिकन कंपटीशन है जो कि उसमें अमेरिकन मूवीज को सिलेक्ट किया जाता है। और हम कहते हैं हमारी मूवी ऑस्कर्स क्यों नहीं जा रही? क्यों जाएगी यार, वो उनका कंपटीशन है। सलमान खान को बहुत गालियां दे लो जिसको आपको देनी है, आपको नहीं पसंद, मुझे पता है, लेकिन भैया जो बात उसकी बड़ी अच्छी लगी, कह रहे ऑस्कर्स उनका कंपटीशन है। वो लिखते हैं वहां पर कि अमेरिकन मूवीज ली जाती हैं। अगर आप स्पेनिश में मूवी भेज रहे हो, हिंदी में मूवी भेज रहे हो, वहां पर लिखा आएगा कि नॉन इंग्लिश फीचर फिल्म। ठीक है, आओ इसके बारे में बातें। इस बार नाइंटी सिक्स्थ बार हो रहे हैं, कहां पर? 10 मार्च 2024 को Hollywood theatre, Dolby theatre Hollywood में हो रहे हैं और इसके होस्ट हो जाते हैं जिमी किमेल। बहुत इंपॉर्टेंट। हाँ, अब क्योंकि चौथी बार जिमी किमेल है, हो सकता है हमारे पास क्वेश्चन आ जाए कि सबसे ज्यादा बार किसने किया है। तो बॉब होप ने होस्ट किए हैं ऑस्कर्स को 19 बार। ओ my गॉड, है 19 टाइम्स बॉब होप ने किया है होस्ट, या तो सोलो या फिर किसी के साथ। और दूसरे नंबर पर आते हैं बिली क्रिस्टल, जिन्होंने 9 बार किया है। और अब तीसरे नंबर पर कौन है? जिमी किमेल आ चुके हैं, जो कि 4 बार करेंगे। अब ऑस्कर्स के बारे में थोड़ा सा हिस्ट्री जाननी इंपॉर्टेंट है, कब शुरू हुआ था, पहली फिल्म कौन सी थी, इंडिया में ऑस्कर्स आया है तो इंडिया में पहला ऑस्कर्स कौन सा आया था, ये क्वेश्चन थोड़े से आइए।
तो पहली बार ऑस्कर्स 1929 में मिले थे और पहली मूवी जिसे ऑस्कर्स मिला था वो मूवी थी विग्स। सिंपल चीजें, एक्स्ट्रा आपको कॉम्प्लिकेट नहीं करूँगा मैं। क्या नाम, पहला ऑस्कर्स 1929 और पहली मूवी जिसे ऑस्कर्स मिला वो थी विंग्स। आइए और इंडिया की बात करें, वेरी इंपॉर्टेंट, स्टार लगा लीजिए, फोटो खींच लीजिए, जो मर्जी आपकी, पेपर में क्वेश्चन आ चुका है, आगे भी आएगा। भानु अथैया ये बन चुकी है पहली इंडियन वुमेन जिसे एकेडमी अवार्ड मिला था साल 1983 में। आई थिंक ये साल ही इंडिया के लिए अच्छा था। इंडिया पहला क्रिकेट वर्ल्ड कप भी जीता था और इंडिया को ऑस्कर्स भी मिला था पहला पहला। ये कौन थी? इन्होंने कॉस्ट्यूम्स डिजाइन करी थी, एक मूवी थी गांधी जो कि रिचर्ड एटनबरो ने बनाई थी, उस मूवी के लिए कॉस्ट्यूम्स डिजाइन करी थी भानु ने और उसके लिए इनको मिला था ऑस्कर्स। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। कहीं आप में से बच्चे होंगे जो पुराने होंगे, उनके दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर इस साल क्यों पूछेंगे, ठीक है, अगर पिछले साल ये सब जवाब सवाल पूछ लिया गया, बेटा उनकी मर्जी। मैं आपको तभी बोलता हूँ प्रीवियस ईयर पेपर एनालाइज अगर आप करेंगे ना कभी भी, तो Current Affairs के साथ static gk पूछा जाता है, एक दो क्वेश्चन पूछा जाता है और ऐसे से ही कुछ फेवरेट क्वेश्चन होते हैं उनके कि ये पूछ लो। अब जैसे कि SBI क्लर्क का एग्जाम है आपका जनवरी में, मेंस आपका हो जाएगा मार्च में, और मार्च में होता है ऑस्कर्स। उनके लिए और भी रीजन है कि भैया इस बार आपसे मैं ऑस्कर्स का सवाल पूछ लूँ, तो ध्यान रखेंगे ये चीजें, very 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 important. Next, अब इसी के साथ एक होता है इंटरनेशनल एमी अवार्ड। तो एमी अवार्ड के बारे में पढ़ते हैं क्योंकि इंडिया को इस बार दो अवार्ड मिले हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। पहला एकता कपूर को मिला है यहाँ पर प्रेस्टिजियस डायरेक्टरेट का अवार्ड, ये नॉमिनेटेड नहीं थी, एमी वालों ने पहले ही बोल दिया था कि भैया ये प्रेस्टिजियस डायरेक्टोरेट का अवार्ड हम एकता दीदी को दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इन्होंने जो आग लगाई हुई है इंडिया में, इन्होंने जो मचाया हुआ है इंडिया में अनुपमा जैसे शो से, यार अनुपमा क्या शो है भाई, मतलब हमारे घर वाले जो हमें बोलते हैं ना कि बेटा तुमको ऐसा होना चाहिए, बेटा तुमको ऐसा होना चाहिए, समाज क्या कहेगा, समाज वो कहेगा, अनुपमा तो सब क्रैश किया हुआ है। और मेरी माँ और मेरे डैड भी अब बैठ के इतने इंटरेस्ट से देखते हैं ना ये लोग। मतलब मैं स्टोरी बता दूं जिसको नहीं पता, तो अनुपमा एक औरत है जो घरेलू सी है, बहुत डर के रहती है, उसका पति है बहुत ही मॉडर्न सा, काफी स्मार्ट सा, तो उसके ब-, पति को ना वैसी सी घरवाली नहीं चाहिए थी, उसके घरवाले, उसके पत, अ, पत, अ, उसको मतलब उसके घरवाले को चाहिए थी कोई तेज सी घरवाली, कोई स्मार्ट सी हो, काम करती हो। तो उसको उसकी सेक्रेटरी पसंद आ जाती है, तो सेक्रेटरी के साथ उसका अफेयर चल जाता है। अब वो ना चुप चुप के उसके साथ अफेयर चल रहा होता है, अनुपमा को पता ही नहीं। फिर क्या होता है कि अनुपमा का भी कोई पुराना कोई आशिक आ जाता है, अनुपमा ने उससे प्यार करती थी, लेकिन उसके पति को पता चल जाता है। अब पति के पास सेक्रेटरी तो है, लेकिन पति को जलन हो रही है कि अनुपमा किसके पास आ रही है। भैया ये चल रहा है इसके अंदर। और इसी चीज से हमारे घर वाले बोलते हैं कि नहीं ऐसी चीजें नहीं करनी, और मजे ले लेके मेरी माँ देख रही है, मैं घर जाके देख रहा हूँ ठहाके लगा रही है।
भाई बेड़ा गर्क कर दिया इस एपिसोड ने। <laughs> लेकिन वही बात, चल रहा है चल रहा है। तो एकता कपूर जी प्रेस्टिजियस डायरेक्टोरेट का अवार्ड। नेक्स्ट, तो फर्स्ट एवर इंडियन वुमेन भी नहीं है जिन्हें इंटरनेशनल एमी अवार्ड मिला है। आज तक किसी को भी इंटरनेशनल एमी अवार्ड नहीं मिला था, किसी भी इंडियन वुमेन को नहीं मिला था। आइए आइए, हो गया हो गया, हंसना खेलना है, इधर आओ। <laughs> तो फर्स्ट एवर इंडियन वुमेन जिसे इंटरनेशनल एमी अवार्ड मिला है। और दूसरा अवार्ड मिला है इंडियन है एक वीर दास, आपको पता होगा, गो गोवा गॉन मूवी देखी है, उसके अंदर था वीर दास। तो in a historic moment Vir Das की लैंडिंग और यूके का एक टीवी सीरीज है डेरी गर्ल्स, इन दोनों को ही बेस्ट कॉमेडी सीरीज का अवार्ड मिला। यानी कि एकता कपूर को प्रेस्टिजियस डायरेक्टोरेट का अवार्ड और वीर दास की लैंडिंग को और यूके के डेरी गर्ल्स को, इन दोनों को बेस्ट कॉमेडी सीरीज का अवार्ड मिला। वेरी इंपॉर्टेंट चीज। आओ तो हाँ, अपार्ट फ्रॉम एकता कपूर तीन और इंडियंस को एमी के लिए नॉमिनेट किया गया था। एकता कपूर के अलावा कौन? एक तो वीरदास हो गया जो जीत गया, दूसरा कौन? शेफाली शाह, जिसको नहीं पता, वो मूवी देखी आपने, आ, दिल धड़कने दो, उसमें जो रणवीर सिंह बोलता है इस फैमिली में कोई बात करता ही नहीं है, बोलती है हाँ क्या बात करना है तुमको, वो है ये शेफाली शाह, मतलब दिल्ली क्राइम के लिए। तो शेफाली शाह को best performance by an actress for Delhi crime 2 के लिए नॉमिनेट किया गया था। और तीसरा इंडियन जो नॉमिनेटेड था वो था रॉकेट बॉयज के लिए जिम सार्भ को। ध्यान रखेंगे international Emmy awards, Ekta Kapoor को मिला है प्रेस्टिजियस डायरेक्टोरेट अवार्ड। उसके अलावा तीन इंडियंस नॉमिनेटेड थे, Jim Sarbh for Rocket Boys, Shefali Shah for Delhi crime और Vir Das for the landing. और वीर दास तो जीत भी चुका है बेस्ट कॉमेडी सीरीज अवार्ड, चीज को रखेंगे ध्यान में, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हाँ, अब इंपॉर्टेंट तो अवार्ड देखने पड़ेंगे हमको कौन से होते हैं। तो देखो बेस्ट एक्टर का किसे मिला है? मार्टिन फ्रीमैन को as Chris Carson in the Responder. ये एक टीवी के लिए अवार्ड से आप समझ तो गए होंगे क्योंकि भैया टीवी सीरीज की ही बात हो रही है। तो बेस्ट एक्टर मिला है मार्टिन फ्रीमैन को द रिस्पॉन्डर के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस कार्ला सुजाना को डाइव के लिए, जो कि एक मैक्सिकन एपिसोड है। और बेस्ट ड्रामा सीरीज किसे मिला है? द एम्प्रेस जर्मनी वाले को। ये तीन भी ध्यान में रखेंगे। इंडिया वाले तो हमको पढ़ने पड़ेंगे ही, वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्वियस सी बात है। लेकिन जो ओवरऑल मिलते हैं, जैसे कि हम बात करते हैं कि ऑस्कर्स मिला किसे? नाटू नाटू को मिल गया, अरे बाप रे, है ना। कीर्ति गोंसाल्वेस और आ, आ, उनको मिला द एलिफेंट विस्परर के लिए। लेकिन फिर हमें पढ़ना तो पड़ता है ना कि बेस्ट फिल्म कौन थी, बेस्ट एक्टर कौन था, बेस्ट एक्ट्रेस कौन थी। वैसे ही तो best TV series the Empress जो कि जर्मनी की है, best actress Carla Susana Dive dive series के लिए, और best actor Martin Freeman the Responder के लिए। ये तीन ध्यान में रखेंगे। सर पंजाबी में क्यों नहीं पढ़ा रहे? बेटा वो नाइन एम होता है सेशन, चैनल चेक करो, पंजाब अड्डा नहीं है, Bankers Adda है, कंफ्यूजन मत करो। मैंने आपको क्या बोला था, यहां पर अगर बैंक एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आए। चलिए हाँ, अब ये है क्या, तो दोस्तों fifty first international Emmy awards ये दिए गए थे International Academy of Television Arts and Sciences के द्वारा। Will honour the best in international television programming in 2022, यानी कि पिछले साल के जो भी थे उन सभी को ऑनर किया गया। Founded in 1969, International Academy of Television Arts and Sciences एक नॉन प्रॉफिट ये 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 वो वाली संस्था है, खत्म करो, कट द क्रैप, कुछ नहीं है, इतनी ध्यान रखेंगे बातें बस। Ekta Kapoor, Vir Das, Jim Sarbh, Shefali Shah, the responder और डाइव और द एम्प्रेस, ये चीजें Awards मिली हैं, इसके आगे नहीं जाना है। चलिए नेक्स्ट, भैया ये बड़ा वो है, इंडिया में तो बोले हम कब से गाने चल रहे हैं ऐसे, इस पर गाना सुना है एक लोनली एम्प्टीनेस है, तूने मेरे जाना कभी नहीं जाना, इश्क मेरा दर्द मेरा। तो डब्ल्यू एच ओ ने बोल दिया कि भैया जान लिया मैंने तेरा इश्क भी तेरा दर्द भी, क्योंकि बोल दिया है डब्ल्यू एच ओ ने कि अकेलापन एक ग्लोबल हेल्थ थ्रेट है, कि वर्ल्ड लेवल पर एक बहुत ही बड़ा खतरा है, और इसको ऑफिशियली घोषित कर दिया है, ऑफिशियली घोषित कर दिया है डब्ल्यू एच ओ ने लोनलीनेस को, अकेलापन। डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि एक आदमी या औरत जो अगर अकेला है तो it is as harmful as आप दिन में 15 सिगरेट्स फूक रहे हो। जी म-, बना नहीं रहा, ये डब्ल्यू एच ओ ने बोला है यार, ये डब्ल्यू एच ओ ने बोली है बात है, ये मैं अब मनगढ़ंत चीज नहीं है। तो इसके लिए कमेटी बनाई है, उसके अं-, उस, उसकी अगुवाई कर रहे हैं डॉक्टर मूर्ति। एक कमेटी बनी है, उसकी अगुवाई कर रहे हैं डॉक्टर मूर्ति। और डॉक्टर मूर्ति ने कहा कि मॉर्टेलिटी इफेक्ट लोनलीनेस का, मॉर्टेलिटी इफेक्ट कि भैया इससे बंदा मर भी सकता है, क्योंकि इसका मतलब है कि इक्विवेलेंट टू, इक्विवेलेंट टू आप दिन के 15 सुट्टे फूक रहे हो। और कह रहे कि 4 में से एक ग्रोन अप को, एक बड़े आदमी को ये लोनलीनेस का एहसास होता रहता है। तो तूने मेरे जाना कभी नहीं जाना, इश्क मेरा दर्द मेरा, turned out to be very real. तो लोनली मत रहे, बातें शेयर किया कीजिए। मैं पहले भी बहुत बार बच्चों से बात करता हूँ, हम अक्सर घर वालों से बातें नहीं करते, घर वालों से बातें ज़रूर शेयर किया कीजिए। ऑब्वियसली घर वाले बातें नहीं समझते, <laughs> आपका ये होगा घर वाले थोड़ी समझेंगे, नहीं समझते। ट्राई करो शेयर करने की, ट्राई तो करो, कहीं तो ट्राई भी नहीं करते, तो ट्राई करो ज़रूर। जिसने ट्राई कर लिया है उसे मैं बोलूँगा किसी से तो करो लेकिन शेयर, क्योंकि बहुत सारे यंगस्टर्स का ये आता है कि सर घर वाले नहीं समझते हमारी बातें, घर वालों को क्या बताऊं मैं कि मेरा आज मन नहीं कर रहा पढ़ने का, घर वाले थोड़ी बोलेंगे। अब मेरे से कोई बच्चा बोल रहा है, मेरे पास कल मैसेज आया हुआ कि सर आज मैं पढ़ी नहीं, मेरे को आज लग रहा है पूरा दिन वेस्ट है। मैंने कोई बात नहीं, एक दिन छोड़ दो, कुछ नहीं होगा ज़िंदगी में आपकी कर। लेकिन घर वालों को बोलूँगा आज मेरा मन नहीं कर रहा पढ़ने का, घर वाले कह रहे 100 ताने सुना देंगे और डिप्रेशन में चले जाएंगे हम।
तो किसी से बात करो, कोई फ्रेंड हो, कोई बॉयफ्रेंड आपका गर्लफ्रेंड है, कोई बात नहीं, उससे बात करो, भाई से करो, बहन से करो, दोस्त से करो, मित्र से करो, प्यारे से करो, करो जरूर, इतनी बात मैं कहूँ। चलिए ठीक है, ये तो हमने कर नहीं लिया था। डिस्प्रेशन, डिप्रेशन है, मजाक कर रहा हूँ, कहीं आप समझे सर आपको आ ही नहीं रहा <laughs> अंग्रेजी बोलनी है, तो हमने कर लिया था यार कल। चलिए बहुत ही बढ़िया, इंटरनेशनल न्यूज हुई है खत्म, अब करते हैं फटाफट National News में, ठीक है। मैं नहीं करता सर, सोनू है, सोनू मैसेज कर रहा है और कैंसिल कर रहा है, सोनू कर रहा है कैंसिल कर रहा है, Sonu make up your mind already. चलिए नेक्स्ट, बहुत बड़ा current affair, current affair of the day कह लो इसको। जस्टिस फातिमा बीवी पहली वुमेन जज एट सुप्रीम कोर्ट, इनका देहांत हो चुका है। पहली वुमेन जज, पहली मुस्लिम वुमेन जज, इनका देहांत हो चुका है। केरला से बिलोंग करती है, तो सीधी सी बात है इंडिया जैसी कंट्री में 1969 में सुप्रीम कोर्ट का जज बनना, आप भी सोचो यार क्या कैलिबर रहा होगा इनका। तो जस्टिस फातिमा बीवी पहली फीमेल जज थी जिनको सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंट किया गया था। इनका देहांत हो गया छियानवे यानी कि 96 साल की उम्र में। ये तमिलनाडु की गवर्नर भी रह चुकी हैं चार साल के लिए, जब वहां की मुख्यमंत्री जयललिता थी। और कब मैंने बताया, सॉरी 69, 1989, और 1989 में इनको सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया गया था। जस्ट इमेजिन, इंडिया में एक वुमेन जज बनी थी 1989 में। उस वक्त भी, आज की डेट भी मान लो, इन औरतों को कितना दबाया जाता है। आप बोलते हैं नहीं सर ऐसा नहीं है, शहरों की स्थिति कुछ और है, गांव की स्थिति बिल्कुल ही कुछ पलट उलट है इससे। तो फातिमा बीवी बहुत ही बड़ा एक नाम है, बहुत ही बड़ा हमारे लिए current affair of the day है और पेपर में आने के 100% चांस है, ध्यान रखेंगे। 1989 में बनी थी। आप सभी से क्वेश्चन है, आज तक इंडिया के पास कोई female chief justice of India आया है? वेरी सिंपल क्वेश्चन, आज तक इंडिया में कोई female chief justice of India आया है? शाबाश, तो जवाब हो जाएगा बेटा नहीं आया है। ठीक है, जिस जिसको नहीं पता था एक बार लाइक जरूर कर दें वीडियो को, ऐसे ही करना पड़ रहा है लाइक, आप तो कर नहीं रहे लाइक, मेरे को दिल से बुरा लगता है यार, लाइक कर दो यार वीडियो को। चलिए तो हाँ, पहले हमारे जो भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे उनका नाम ध्यान रखना है पहले तो हरिलाल जय किशन दास कानिया, इनको आप कई बार शॉर्ट फॉर्म में भी जानते हैं एच जे कानिया। ये थे इंडिया के पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और आज तक इंडिया को कभी भी female chief justice of India नहीं मिली है, लेकिन अगले छः सात साल में मिल सकती है, अगले छः सात साल में मिल सकती है, क्योंकि ये हैं अगले आने वाले चीफ जस्टिस। इस वक्त कौन है हमारे? डी वाई चंद्रचूड़ साहब जो कि फिफ्टियथ हैं, फिर 51, 52, 53, 54 और 55 अक्टूबर 2027 में जाकर हमें मिल जाएगी हमारी पहली female chief justice of India BV Nagarathna, अगर सब कुछ सही रहा तो। ऐसा क्यों बोल रहे हो सर सब कुछ सही रहा? ओल्ड एज हो जाती है यार, क्या पता। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे 2027 में भारत को मिल जाएगी हमारी पहली female chief justice of India, अगर सब कुछ ठीक रहा तो। ठीक है, चलिए आइए। और आपको याद होगा, आपको अभी थोड़े दिन पहले मैंने बताया था, एक केरला ज्योति पुरस्कार दिया गया था। केरला का कह लीजिए आप सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, और उसी के साथ एक केरला प्रभा नाम से भी पुरस्कार दिया गया था जो कि फातिमा बीवी को दिया गया था। तो ये इस वक्त रिसेंट में न्यूज़ में थी फातिमा बीवी, और वही चार पाँच दिन बाद हमारे पास खबर आ गई है कि इनकी डेथ हो गई है, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है Kerala Prabha, because she is from Kerala, तो इनको केरला प्रभा मिला था। ये हाईएस्ट नहीं है, हाईएस्ट होता है केरला ज्योति, हाईएस्ट होता है केरला ज्योति, और वो किसे मिला था इस बार? वो मिला था टी पद्मनाभन को। टी पद्मनाभन को मिला था केरला ज्योति पुरस्कार। इस चीज को भी प्लीज ध्यान में रखेंगे। सुरिंदर कौर बाद में बात करेंगे, अभी रहने देते हैं। चलिए, और ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट ऑबिचुरीज जैसे मैंने आपको बताया रिसेंट में जो देहांत हुए हैं। नेक्स्ट चलिए, एक एमओयू साइन हुआ है department of social justice and empowerment Indian मंत्रालय के साथ और इस्कॉन के साथ अंडर नशा मुक्त भारत अभियान। इस्कॉन आपको पता है ना, international society for Krishna consciousness है ना। इस्कॉन आजकल बहुत ज्यादा न्यूज में भी रहता है। अभी पीछे इनके एक प्रचारक थे, उनके प्रचारक ने विवेकानंद को, स्वामी विवेकानंद को कुछ आपत्तिजनक चीज बोल दी थी, तो इस्कॉन वालों ने उनको बैन कर दिया था, तो न्यूज में थे इस्कॉन वाले। तो आइए, तो to combat drug abuse, सीधी सी बात है, नशा रोकने के लिए एमओयू एक साइन हुआ है नई दिल्ली में, एक तो department of social justice and empowerment के साथ, और दूसरा साथ में कौन है, इस्कॉन। इस्कॉन की full form international society for Krishna consciousness, full form ध्यान रखनी है अंडर द नशा मुक्त भारत अभियान। क्वेश्चन पूछूं एक, minister of social justice and empowerment कौन है? Very simple, who is the minister of social justice and empowerment? बताओ। कहते सर वही तो आपको कब से बोल रहे हैं कि मिनिस्टर्स करवा दो, मिनिस्टर्स करवा दो, हमको पता ही नहीं है। अरे करवा दूंगा, इसका जवाब दो। तो डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, डॉक्टर नहीं सॉरी मिस्टर वीरेंद्र कुमार, ये जो है ये है इसके मिनिस्टर। तो नशा मुक्त भारत अभियान की स्टार्ट हुई थी 15 अगस्त 2020 को by ministry of social justice and empowerment, और अभी ये 372 जिलों में चल रहा है। मिनिस्टर कौन है? वीरेंद्र कुमार, ध्यान रखेंगे चीज को। चलिए नेक्स्ट, और इस्कॉन के बारे में इंपॉर्टेंट चीज है, ISKCON international society for Krishna consciousness, इसको आम रूप में मतलब normally movement of Hare Krishna भी कहा जाता है। 1966 में न्यूयॉर्क में एसी भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपदा जी ये हैं, इन्होंने इसकी शुरुआत की थी और इसका हेडक्वार्टर है वेस्ट बंगाल में। और ये पीछे फोटो देख रहे हो, ये कोई बाहर की नहीं है, वेस्ट बंगाल में एक जगह है मायापुर, वहां पर इन्होंने अपना सबसे बड़ा मंदिर खोला है, वेरी ह्यूज मंदिर। गूगल करना एक बार क्लास के बाद, इस्कॉन मायापुर लिखना, इस्कॉन वेस्ट बंगाल लिखना, very pretty, very beautiful, very huge, India's one of the largest मंदिर है, तो ध्यान रखेंगे इस चीज को भी। चलिए नेक्स्ट, प्रधानमंत्री ने कॉन्ग्रेचुलेट किया है इंडियन पैरा आर्चरी टीम को for best ever performance at para Asian archery championship. ध्यान रखेंगे पैरा एशियन आर्चरी चैंपियनशिप। याद है मैंने थोड़े दिन पहले बताया था कि बांग्लादेश को राइट्स मिल चुके हैं 2025 में आर्चरी चैंपियनशिप करवाने के, और फिर मैंने बोला था कि इस बार कहां पर हो रहा है, बैंकॉक में, उसी की बात हो रही है। तो पैरा आर्चरी चैंपियनशिप में तो मोदी जी ने इंडियन पैरा आर्चरी टीम को कॉन्ग्रेचुलेट किया है क्योंकि आज तक का बैंकॉक में सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है। नौ मेडल आए हैं, नौ में से चार गोल्ड मेडल आए हैं और ये थे चार gold medal. Compound man team थी राकेश कुमार सूरज की, वुमेन टीम थी ज्योति बालियान शीतल देवी की, मिक्स्ड टीम थी राकेश कुमार शीतल देवी की और कंपाउंड मैन ओपन में राकेश कुमार। बेसिकली चार में से तीन गोल्ड हमारे राकेश भैया लेकर आए हैं। और पैरा एशियन आर्चरी चैंपियनशिप हुई कहां पर? बैंकॉक में हुई। टोटल नौ मेडल, नौ में से चार गोल्ड, चार को ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट, लो भैया ये तो आपको पता ही है, बहुत देर से हम पढ़ रहे हैं कि fifty fourth international film festival of India चल रहा है, पणजी गोवा में चल रहा है। माधुरी दीक्षित को अवार्ड दे दिया गया है, life time achievement award Michael Douglas को दिया जा रहा है। ओपनिंग फिल्म है British movie catching dust, mid west film है Turkish movie about dry grasses और क्लोजिंग फिल्म है American movie the featherweight. I hope ये सभी बच्चों को याद हो, काफी दिनों से हम पढ़ रहे हैं इन चीजों को, दिल मत तोड़ना, याद है सारी चीजें जो मैंने बोल दी है ना, बहुत बहुत दिनों से कर रहे हैं हम। तो अब international film festival of India में इस साल एक नया अवार्ड ऐड किया गया है जिसका नाम रखा है बेस्ट वेब सीरीज का। अब ठीक भी है, अब समय के साथ चलना पड़ेगा। अब 2023 में लोग मूवीज से ज्यादा वेब सीरीज देखते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए तो देखो, international film festival of India ने इंट्रोड्यूस किया एक नया अवार्ड, नाम रखा है बेस्ट वेब सीरीज का, कि आजकल जो स्ट्रीमिंग सेक्टर है हमारा, नेटफ्लिक्स है, जियो सिनेमा, हॉटस्टार, प्राइम, लोग सीरीज बहुत देख रहे हैं। हमने देखा भी अब इंटरनेशनल एमी में दिल्ली क्राइम टू की शेफाली शाह को नॉमिनेट किया गया, रॉकेट बॉयज के होमी भाभा को नॉमिनेट, होमी भाभा कह रहा हूं, होमी भाभा का रोल अदा किया था उन्होंने, जिम साहब को नॉमिनेट किया गया, वीर दास के लैंडिंग ने तो अवार्ड भी जीत लिया, इसलिए इस अवार्ड को भी इन्होंने इस बार डाल दिया है। तो टोटल बत्तीस एंट्रीज आई हैं अक्रॉस दस लैंग्वेजेस फ्रॉम पंद्रह ओटीटी प्लेटफॉर्म्स। तो उनमें से किसी को मिलेगा बेस्ट वेब सीरीज का और प्राइज मनी होगा इसका दस लाख रुपए। वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, हाँ और हाँ जज कौन करेगा, तो एक फाइव मेंबर पैनल बनाया है, उसको हेड करेंगे राजकुमार हिरानी जी। वही आए भैया राजकुमार हिरानी, हमारे अभी कौन सी मूवी बनाई थी उन्होंने रिसेंट में, अभी इनकी फोटो देखी थी मैंने, भूल गया मैं यार। राजकुमार हिरानी वेरी फेमस, हाँ मुन्ना भाई वाले, मुन्ना भाई वाले राजकुमार हिरानी जी, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। चलिए केरला के रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन ने अर्न किया है global recognition from United Nation World Tourism Organization. भैया केरला अब जाकर आना पड़ेगा यार, केरला बहुत अवार्ड पे अवार्ड जीत रहा है यार। थोड़े टाइम पहले भी हमने केरला के बारे में कुछ पढ़ा था। तो चलिए, केरला का जो रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन है इसको ग्लोबल एक्लेम दिया गया है, क्योंकि इसको अब जगह मिल गई है prestigious list of case studies curated by the United Nation World Tourism Organization. तो इन केस स्टडीज में क्या होता है कि इस स्टेट ने अपना टूरिज्म बढ़ाने के लिए क्या किया, इन्होंने ना एक अपना रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन शुरू किया था केरला वालों ने। तो यूएनडब्ल्यूटीओ को वो बहुत ज्यादा अच्छा लगा कि इन्होंने अपने आप को किस तरह से प्रमोट किया, इन्होंने कैसे बोला कि हाँ हमारे पास ये चीज़ है, ये करवा देंगे, ऐसे जो बेसिक सी बात है। मान लिया आप हिमाचल जा रहे हैं, हिमाचल की आपने कितनी बार ऐड देखी है? मैंने कभी ऐड नहीं देखी हिमाचल की। बोलते हैं सर ऐड की उसको ज़रूरत ही नहीं है। प्रमोशन की सबको ज़रूरत होती है। एयरटेल को ऐसे तो कभी ऐड करनी ही नहीं चाहिए, जियो को तो ऐड करनी नहीं चाहिए, विराट कोहली रोहित शर्मा को नचवा देते हैं वो लोग, महेंद्र सिंह धोनी को नचवा देते हैं वो लोग। प्रमोशन तो ज़रूरी है। ऐड मैंने किसकी देखी, आप अपने, अपने आप से सोचिए। मैंने देखी है गुजरात की देखी है ऐड, मैंने देखी है महाराष्ट्र की देखी है ऐड, लेकिन वही बात है किसी स्टेट को आप प्रमोट किस तरह से कर रहे हो। तो केरला ने अपने टूरिज्म को बहुत बढ़िया प्रमोट किया, जिसके लिए इनको यूनाइटेड नेशन ने अवार्ड दिया है। आओ, और इंपॉर्टेंट चीज ये है क्योंकि इंडिया में सिर्फ दूसरा ही जगह है केरला का जो कौन सा मिशन था मेरे दिमाग से निकल गया, रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन है, ये भारत की तरफ से सिर्फ दूसरा ही है। देखो केरला का जो रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन है यूनाइटेड नेशन की global list of case studies में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये इंडिया में दूसरा है आफ्टर महाराष्ट्र का तडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व का प्रोजेक्ट। तो इस पूरी लिस्ट में सिर्फ ये दो नाम शामिल हैं, केरला का रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन और महाराष्ट्र का Tadoba Andhari tiger reserve. Very important, दोनों को ध्यान में रखेंगे। किसी को याद है थोड़े दिन पहले मैंने पढ़ाया था कि United Nation World Tourism Organization ने इंडिया में एक गांव को भी अवार्ड दिया है, गांव है गुजरात के अंदर। किसी को याद हो? हल्का सा धुंधला सा गांव को अवार्ड दिया था एक, ढोडो, भूल गए होंगे है ना। तो ढोडो ये था बेटा गांव, तो गुजरात का ढोडो गांव था, इसको बेस्ट टूरिज्म विलेज का अवार्ड दिया गया था according to United Nation World Tourism Organization. आओ इसके बारे में बातें पढ़ लें। तो ये एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की, जो कि बेसिक सी बात है टूरिज्म को ही प्रमोट करती है। हेडक्वार्टर्ड इन मैड्रिड स्पेन। और ये रही इसकी बेसिक चीजें। सेक्रेटरी जनरल जुराब, अरे जुराब ये तो याद हो जाएगा हमें। हेडक्वार्टर्स मैड्रिड में, और बना कब था? 1975 में।
चलिए अगला चलते हैं फटाफट से। Next, ASEAN India millet festival 2023 ये शुरू हो चुका है साउथ जकार्ता इंडोनेशिया में। Very important organisation in relation to India, क्योंकि इंडिया, हम सीधी सी बात है, हम विश्व गुरु बनना चाहते हैं, हम यूनाइटेड नेशन में अपनी प्रेजेंस रखना चाहते हैं, उसके लिए बहुत सारी कंट्रीज़ का हमारी तरफ वोट होना ज़रूरी है। कि मान लीजिए मैं कुछ वहाँ पर मता पास करता हूँ, मैं कोई रेजोल्यूशन पास करता हूँ, तो मेजॉरिटी कंट्रीज़ उसमें हमें हाथ साथ दें। तभी इंडिया ने कोविड नाइन्टीन के टाइम भी आपने देखा होगा, ऑब्वियसली बात है यूएसए इंडिया से बहुत स्ट्रांग है, कनाडा इंडिया से बहुत स्ट्रांग है, ऑस्ट्रेलिया हो गए, न्यूजीलैंड हो गए, इंग्लैंड हो गए, बड़ी कंट्रीज़ है हमसे, मच मोर डेवलप्ड, ज़्यादा इनके है ना। लेकिन फिर भी इंडिया ही देश था जिसने मेडागास्कर, गिनी, फिजी ऐसे छोटे छोटे आइलैंड्स की भी मदद करी, जबकि ऑस्ट्रेलिया के तो बहुत ही पास है गिनी और फिजी, उनको इंजेक्शन दे सकते थे वो, उनको वैक्सीन दे सकते थे, नहीं दी। तो इंडिया यही ट्राई करता है। और एशियान का मतलब है बच्चे दस कंट्रीज, छोटी छोटी, Laos, Malaysia, Thailand, Philippines, Malaysia, Burma, Myanmar, Singapore, ये सभी कंट्रीज। तो इनके साथ एक किया है एशियान इंडिया मिलेट फेस्टिवल 2023, कहां पर? ज-, साउथ जकार्ता इंडोनेशिया में, ठीक है। चलिए आओ देखते हैं। तो एशियन इंडिया मिलेट फेस्टिवल 2023 एक कोलैबोरेटिव एफर्ट है इंडियन मिशन टू आसियान का और ministry of agriculture and farmer welfare का। छोड़ो इसको। Festival aligns with the international year of millets. कौन सा है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स? ये 2023। यूनाइटेड नेशन ने साल 2023 को as international year of millets designate किया हुआ है। याद है ना आप सभी को? मिलेट्स क्या है? बाजरा, ज्वार, रागी, इसको हम बोलते हैं श्री अन्न। बेसिकली कोविड नाइनटीन के बाद एक चीज सामने आई कि इंडियंस की जो डाइट है, इंडियन का जो खान पान है, उसके अंदर प्रोटीन की कमी है। क्या खाते हैं हम? दाल, चावल, दाल, रोटी, आलू गोभी रोटी, मटर रोटी, पनीर कितना ही खा लेते हैं और कितनी बार ही हम खा लेते हैं, चिकन कितना ही खा लेते हैं और कितनी बार ही खा लेते हैं। एक चीज़ कॉमन है, उसके अंदर रोटी बहुत ज़्यादा खाते हैं हम। तो बोल रहे हैं कि रोटी में आटे के साथ आप ज्वार मिला लो, बाजरा मिला लो, रागी मिला लो, मल्टीग्रेन जिसे हम बेसिकली कहते हैं, तो मिलेट्स खाने को बोला जा रहा है। तो इस साल 2023 को as international year of millets के रूप में भी मनाया जा रहा है। और आसियान के बारे में इंपॉर्टेंट चीजें हमको ध्यान रखनी पड़ेंगी। आसियान क्या है, आसियान क्या है, आसियान कहां पे है, आसियान क्यों है। तो दोस्तों ये छोटी-छोटी कंट्रीज हैं सभी, ये लिखी हुई हैं, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, ये 10 कंट्रीज का एक समूह है।
इन 10 कंट्रीज को ना एक बहुत जल्दी ये बात समझ में आ गई थी कि हम छोटे-छोटे देश हैं, हमको इकट्ठे ही रहना पड़ेगा, नहीं तो हम दब जाएंगे। होता है ना, एकता में शक्ति क्यों बोलते हैं? एक आदमी जाके एक, एक तो कर रहा है कि, अ, मान लीजिए छोटा सा देश है, वियतनाम आके बोल रहा है इंडिया को कि मेरे को ट्रेड करने का है, मेरे को फ्री ट्रेड करनी है। इंडिया बोलेगा पागल है क्या, अपने आप को देख, तू कौन है, तू क्या है तेरे पास। और वही बस छोटे छोटे जब 10 देश आकर जुड़ जाएं, 10 देश का मतलब 10 वोट, तब इंडिया भी अच्छे से अच्छे से वो करता है, आ, मेरे को वर्ड नहीं याद आ रहा, मोल भाव जो भी होता है वो करता है। तो यूनिटी स्ट्रेंथ इनको बहुत पहले से पता लग गया था। तो ये जो 10 देश हैं ये देखिए, ठीक है, इनके बारे में पढ़ेंगे अभी। तो association of South East Asian nation, full form है A S E A N, ASEAN की फुल फॉर्म है। ये 8 अगस्त 1967 में बैंकॉक में बना था। इसे तब कहा जाता है बैंकॉक डिक्लेरेशन। तब से इनको पता है कि भैया हमको साथ में रहना पड़ेगा। इस बार की बात करें, इस बार इसका फोर्टी थर्ड एशियन समिट हो चुका है। किसके पास है चेयर, यानी कि प्रेसिडेंसी किसके पास है? इंडोनेशिया के पास है। तो स्वाभाविक सी बात है प्रेसिडेंट कौन होंगे? जोको विडोडो होंगे। और थीम क्या है इस बार की? ASEAN matters epicentre of growth, ये इस साल की थीम है सिर्फ। और एक आसियान का हमेशा से एक मोटो रहा है, और मोटो क्या है? One vision one identity one community. इनको पता लग गया था पहले कि बहुत छोटे हैं, अकेले रहेंगे तो मारे जाएंगे, इकट्ठे रहते हैं मार देंगे, ठीक है। One vision one identity one community इस साल के बारे में बात करें। और इनकी जो प्रेसिडेंसी है बड़ा अजीब सा है, दो बार करते हैं ये, मेरे को समझ नहीं आया कुछ। देखो 2023 में ही फोर्टी सेकंड और 43 दोनों इंडोनेशिया, और अब अगले साल 2024 में फोर्टी फोर्थ और 45 दोनों लाओस में होंगे। तो ये चीजें ध्यान रख लें भैया, जैसे करवा रहे हैं अब करना पड़ेगा। अब इसकी ट्रिक भी आपको याद करनी पड़ेगी भैया कि कैसे याद करें इन कंट्रीज को। तो आपके लिए ट्रिक है टीवी क्लिप ऑफ एमबीबीएस, ये ट्रिक याद रखनी है आपको। टीवी क्लिप ऑफ एमबीबीएस। आजकल हो गया ना कि यार डॉक्टर्स दूर से सर्जरी कर देते हैं, अभी दिल्ली बैठा बैठा डॉक्टर किसी गांव में सर्जरी कर दे रहा है, मुंबई बैठा बैठा डॉक्टर दिल्ली में सर्जरी कर दे रहा है, तो उसकी समझ लीजिए इसकी वीडियो क्लिपिंग बना ली, तो टीवी क्लिप ऑफ एमबीबीएस। अब क्या है ये? टी से थाईलैंड, वी से वियतनाम, सी से कंबोडिया, एल से लाओस, आई से इंडोनेशिया, पी से फिलीपींस, ऑफ से कुछ नहीं है, एम से मलेशिया, बी से क्या है बर्मा, और बर्मा का आज का नाम क्या है म्यांमार, बी से ब्रुनेई और एस से हो गया सिंगापुर। और एक कंट्री है जो कि इसमें आने की इच्छुक है, अभी तक उसको इन्होंने मंजूरी नहीं दी है। तो कई बार हो सकता है आप कहीं पर पढ़ें कि eleventh country in ASEAN, eleventh country in ASEAN, तो अभी तक वो इलेवेंथ कंट्री नहीं आई है, और वो कंट्री है ईस्ट तिमोर या फिर तिमोर लेस्ट, ठीक है, ये टमियोर नहीं है, माफ कीजिए इसको।
ईस्ट तिमोर या फिर तिमोर लेस्ट, ये है दोस्तों कंट्री का नाम, इसको एक बार ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए लास्ट Current Affairs करते हैं आज का। तो डीआरडीओ लॉन्च करने वाला है बेटा जोरावर टैंक के प्रोटोटाइप को with American engine in December. DRDO Zorawar tank with American engine in December. और पढ़ते हैं क्या है। तो पहाड़ी युद्ध के लिए स्वदेशी जोरावर लाइट टैंक का प्रोटोटाइप दिसंबर 2023 में तैयार किया जाएगा और इसके लिए अमेरिकन कंपनी कमिंस को इंजन के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। सिंपल है, अभी तक कुछ इंपॉर्टेंट कुछ टफ तो नहीं हुआ। जोरावर टैंक बना रहा है, डीआरडीओ बना रहा है, इंजन उसे अमेरिकन कंपनी कमिंस से मिलेगा और कहां पर? पहाड़ी युद्ध के लिए, यानी कि माउंटेन वॉरफेयर के लिए। आओ तो जोरावर स्पेशली डिजाइन किया गया है कि वो हाई ऑल्टीट्यूड में चल सके, यानी कि पहाड़ी इलाकों में चल सके, काउंटरिंग चाइनीज आर्मर्ड डिप्लॉयमेंट्स। अब आपको पता है जैसे कि चाइना है जो वो एलएसी के अराउंड बहुत सारे अपने बैरिकेड बना दे रहा है, कभी टैंक्स रख दे रहा है, असला बारूद रख दे रहा है, तो उनको टैकल करने के लिए मैंने क्या वर्ड बोला, एलएसी, एलओसी नहीं एलएसी। तो इंडिया और चाइना के बॉर्डर एलएसी है, अभी बताऊंगा उसको आगे, मैप है मेरे पास। बोला हाई टेरेन वार-, वॉरफेयर, हाइट पर 25 टन का है ये सिर्फ, और इसे हवा से भी इसको ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। इसका मेन मुद्दा यही था कि भैया अगर चाइना ने कुछ उल्टा सीधा किया, हम हेलीकॉप्टर से उठाएंगे अंबाला से और वहां पर जाकर इसको छोड़ के आएंगे, आग लगा दी जाए। तो ये हो जाती है इंपॉर्टेंट। अब देखो इंपॉर्टेंट क्यों, तो जोरावर के पास ज्यादा मोबिलिटी है, यानी कि फटाफट फटाफट निकल सकता है सांप की तरह। एक्यूरेसी ऑफ फायर पावर है कि भैया अगर ए को मारना है तो ए को ही लगे, ए की जगह बी को मत लगे, ठीक है। In comparison to Chinese type 15 tank जो कि लद्दाख के बॉर्डर पर तैनात किए गए हैं, तो हमें इससे बेहतर टैंक हमने बनाया है डीआरडीओ ने, इंजन है अमेरिकन कंपनी कमिंस का। तो अब ये देखो इंडिया का जो नक्शा है, इंडिया का नक्शा कुछ ऐसा है। जब गोरे गए तो ये वाली आप लाइन देख रहे हैं, ये बाहर वाली, ये, ये, ये हो जाता है बेटा इंटरनेशनल बॉर्डर। अब हमने सोचा थोड़ी था कि भैया पाकिस्तान अंदर घुस जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो ये लाल वाला जो मैंने बनाया ये है इंटरनेशनल बॉर्डर। लेकिन फिर आपको पता है 1947 में कौन, पाकिस्तान अंदर घुस गया, और ये जो नीली वाली लाइन है इसे कहा जाता है एलओसी। तभी सुना होगा ना, मूवी भी है एक LOC Kargil, line of control इसे कहा जाता है, ठीक है, लाइन ऑफ कंट्रोल। अब उसके बाद हुआ क्या, 1950s में चाइना भी अंदर घुस गया था। तो ये हरे वाली जो लाइन बना रहा हूं मैं, ये इतनी सी, इसे कहा जाता है LAC, line of actual control, कि भैया इंटरनेशनल बॉर्डर तो ये लाल वाला है, लेकिन एक्चुअली हम यहां पर कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। और इसके अलावा यहां पर ये वाली जो लाइन है, ये इसे कहा जाता है दोस्तों मैकमेहन लाइन।
हमारे पेपर में ज़्यादा नहीं आता, लेकिन बेसिक सी नॉलेज हमको होना चाहिए कि एलओसी क्या है, एलएसी क्या है, इंटरनेशनल लाइन क्या है। बच्चे कंफ्यूज हैं, इंटरनेशनल लाइन और एलओसी कहते सेम है, नहीं, इंटरनेशनल लाइन वो है जो 1947 में थी, जब पाकिस्तान अंदर घुसा वो एलओसी बन गया अंदर, और इंटरनेशनल पहले थी और जब चाइना अंदर घुस गया वो एलएसी बन गया। इतनी चीजें ध्यान रखनी जरूरी है हमारे लिए, पता तो होना चाहिए। तो यहां पर चाइना और अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है, इसलिए ही हमने जोरावर को तैयार किया है। आओ, तो जोरावर के अंदर 105 एमएम की गन होगी जो कि बेल्जियम की एक कंपनी जॉन कॉकरिल वो बनाएगी। ये जो गन है इसे जॉन कॉकरिल बना के भेजेगा और ये जो प्रोजेक्ट है ये 16,000 करोड़ रुपए का है, 16,000 करोड़ रुपए का है। बहुत सुना था सर एलओसी एंड एलएसी, आज पता चल गया। रविराज, पता कि एक्चुअली बैंक में बच्चे लोग टीचर्स आपको पढ़ाते नहीं है ये चीजें, लेकिन ना इंटरव्यू में बेइज्जती हो जाती है, क्योंकि आप इंटरव्यू में जा रहे हैं और इंटरव्यू में उस टाइम को चाइना ने कुछ हरकत की हो और वो उसी दिन मान लीजिए अखबार में हो या फिर 3-4 दिन पहले आपसे इंटरव्यूअर पूछ लेगा व्हाट इज एलओसी, क्या बोलोगे, एलओसी कारगिल सर। तो ये थोड़ी सी गलतियां होती हैं। मैं, मैं मानता हूं कि ये एज अगर आप करंट अफेयर जीए की फैकल्टी हैं, मान लिया हमारे पेपर में ये चीज़ें नहीं आती ना, मैंने आपको बताया कि एलओसी किसने बनाई थी, किसने नाम दिया था, हम बताते नहीं उन चीज़ों को, ज़रूरी भी नहीं हमारे पेपर के लिए, लेकिन पता होनी चाहिए क्योंकि इंटरव्यू में जाके बेइज्जती हो जाती है, फिर सोचते हैं कि यार कहाँ पर कमी रह गई थी, है ना, सिंपल सी बात। चलिए, तो बेल्जियम कंपनी इसकी बंदूक बनाएगी और ये डीआरडीओ के बारे में बेसिक बात है। 1958 न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर और समीर वी कामत हो जाते हैं इसके चेयरमैन। और अब बारी है बेटा परसों के Current Affairs की वन लाइनर फॉर्म में करने की। क्या बात है भैया, बहुत ही बढ़िया, बेहतरीन। तो बच्चा जो नया है उसे मैं बता दूं, आज बच्चे भी कम आए हैं पता नहीं क्यों। पहले हमने किया क्लास की स्टार्टिंग में 23 नवंबर के करंट अफेयर क्वेश्चन आंसर फॉर्म में, अभी हमने डिटेल में किए और अब हम करेंगे 22 नवंबर का करंट अफेयर वन लाइनर फॉर्म में। बेसिकली एक क्लास 3 दिन का करंट अफेयर, एक करंट अफेयर जो आपने 22 को पढ़ा था वही आपने 23 को भी पढ़ा और वही आपने आज 24 को भी पढ़ा, याद कैसे नहीं रहेगा, है ना। चलिए फटाफट शुरू करते हैं। तो आईसीसी के इवेंट ने अपना रिकॉर्ड क्रिएट कर दिया कि सबसे ज्यादा लोग एक आईसीसी का इवेंट देखने आए हैं, 12.5 लाख से ज्यादा लोग ये इवेंट देखने आए थे। हॉटस्टार ने भी अपना लाइव जो है, लाइव जो पीक है, कंकरेंट व्यूअर है, उसका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। 5.9 करोड़ लोगों ने देखा था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का फाइनल। आईसीसी ने जो fifteenth under 19 cricket world cup होना था श्रीलंका में, उसे ट्रांसफर कर दिया है साउथ अफ्रीका में। क्यों? क्योंकि श्रीलंका के क्रिकेट बोर्ड तो बैंड है और इंडिया ने 5 बार जीता है, 2000, 2008, 12, 18 और 22 में। मैक्स वर्स्टैपन ने अपना रिकॉर्ड तोड़ 18 ग्रैंड प्रिक्स, ग्रैंड प्री कहते हैं वो वाली रेसेस, एफ वन रेसेस जीत ली हैं। पहला और इकलौता आदमी जिसने 18 रेस जीती हैं और तीसरा साल लगातार 2021, 22 और 23, तीसरा साल लगातार वर्ल्ड चैंपियन ऑलरेडी बन चुका है, जबकि एक रेस पेंडिंग है।
एको ने आर माधवन के साथ टाई अप किया है as voice of the customer, basically brand ambassador ही है। कर्नाटका बैंक ने एच डी एफ सी लाइफ के साथ टाई अप किया है कि इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स आप हमारे बेचोगे, बेसिकली बात है। इन्होंने बोला है कि पार्टनर किया है। बेसिक बात क्या है कि कर्नाटका वाले अब एच डी एफ सी लाइफ के इंश्योरेंस प्रोडक्ट बेचेंगे। कोटक महिंद्रा बैंक ने एम डी सी ई ओ के रूप में दीपक गुप्ता की जगह अशोक वसवानी को अपॉइंट किया गया है। ये 1 जनवरी से अपना कार्यकाल संभालेंगे। और मोहाली की दीपत, दीप्ति बबूता पहली औरत बन चुकी है जिन्हें ढाहन प्राइज मिला है पंजाबी लिटरेचर के लिए। ये पंजाबी लिटरेचर में इंटरनेशनल लेवल पर सबसे बड़ा प्राइज है और 2013 में बना था और पहली औरत है 10 साल में जिन्हें ये प्राइज मिला है। और आरबीआई ने अप्रूवल दे दिया है हिंदुजा ग्रुप को कि जो दिवालिया हो चुका है रिलायंस कैपिटल, इसे बचाओ, तुम्हारी मर्जी, जो करना करो, do whatever you want to do. और हिमाचल प्रदेश के सीएम है सुखविंदर सिंह सुक्खू, इन्होंने एक बुक लॉन्च की है स्नेक्स ऑफ हिमाचल प्रदेश। और इंदिरा गांधी 2022 प्राइज मिला है इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को और साथ में trained nurses association of India को। और traction T R A C action करके एक कंपनी है, उन्होंने एक डेटा निकाला जिसके तहत बेंगलुरु में सबसे ज्यादा वुमेन लेड स्टार्टअप्स हैं, यानी कि वुमेन उनको लीड कर रही हैं। और दो सोलर से चलने वाली क्रूजेस चलेंगी अयोध्या की सरयू नदी पर, चलाएगा कौन? वाराणसी की अलकनंदा क्रूजेस। और द्रौपदी मुर्मू हमारी जो प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेज जो पुणे है उन्हें प्रेसिडेंट कलर दिया, जैसे यानी कि ऑनर दिया। और लास्ट उत्तर प्रदेश का बन चुका है नंबर 1 इन इनलैंड फिशरीज, यानी कि लैंड के अंदर कहीं जो भी आप मछली पालन कर रहे हैं, मछली पकड़ रहे हैं, उसके अंदर नंबर 1। अब ले जाइए आज का क्वेश्चन ऑफ द डे, अब ले जाइए आज का question of the day, question of the day. इस क्वेश्चन को आप सभी बच्चे कमेंट करेंगे, क्या करेंगे? कमेंट करेंगे, क्या करेंगे? कमेंट करेंगे। तो आपका आज का क्वेश्चन हो जाएगा बेटा पैरा एशियन गेम्स से। अभी अभी फोर्थ पैरा एशियन गेम्स खत्म हुई हैं, इंडिया ने रिकॉर्ड तोड़ 100 से ज्यादा मेडल जीते हैं। आप लोगों का सवाल हो जाएगा कि इसका मैस्कॉट कौन था। यही क्वेश्चन ज्यादा बनते हैं पेपर में, मैस्कॉट कौन था कमेंट में जरूर बताएँगे। और इसी तरह मिलते हैं कल सुबह 6:45 ए एम पर। वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, आपने देखा होगा मैं बहुत कम बोलता हूँ यार, शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो आज वही बोलूंगा, वीडियो को शेयर जरूर किया कीजिए, वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, और सेशन कैसा लगा एक छोटा सा कमेंट लिख दिया कीजिए। मुझे पता है कोई जोर नहीं पड़ेगा अगर आप मेरे को सिर्फ इतना टी वाई, टी वाई बी लिख दें अगर, मतलब क्या थैंक यू भैया लिख दें अगर, ठीक है, मैं नहीं ज्यादा बोलता, सिर्फ थैंक यू भैया अगर आप लिख देंगे मुझे मेरे लिए खुशी हो जाएगी कि यार किसी को अच्छी लगी क्लास, क्योंकि बहुतों को पता ही नहीं है इस क्लास के बारे में। रोज कोई ना कोई बच्चा आके कमेंट करता है सर मुझे तो पता ही नहीं था इस क्लास के बारे में, आज ऐसी सामने आ गई मैंने देखा। तो I try कि सबसे ज़्यादा से अच्छे से अच्छा पढ़ाऊँ, वो आपको पीपीटी में दिखता भी होगा। मैं कोशिश यही करता हूँ कि यार बेस्ट से बेस्ट पीपीटी बनाकर जाऊँ, और ये मेरी गारंटी है पूरे यूट्यूब पर आपको ऐसे Current Affairs नहीं पढ़ाएगा, ऐसी पीपीटी कोई नहीं पढ़ेगी। आपको पता है, मेरे को पता है, इतनी ज़्यादा रिवीजन कहीं पर नहीं होगी। तो आपको बस शेयर ज़रूर करना है यार, आपको लाइक ज़रूर करना है, and take care, all the best. मिलते हैं कल सुबह सिक्स फोर्टी।